देश भर में आज सोमवती अमावस्या के अवसर पर महिलाओं को कथा सुना रहे पुरोहित ने बताया कि इस अमावस्या पर पित्रों का श्राद करने से परिवार में सुक और श्रांती बनी रहती है कर्ज से मुक्ति मिलती है और पूरवजो के आशिर्वाद से बन्च में व्रद्धी होती है मानेता है कि सोमवती अमावस्या पर पीपल, बर्गत और पलाश के पेड़ की पूजा करने से सोभाग्य की प्राप्ती होती है आप देख रहे हैं डखल न्यूल